Hello students, welcome to life at AMU. इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही अच्छी चीज़ बताने वाला हूँ। आप बहुत बच्चे सोचते हैं कि AMU और जामिया में कंपैरिजन करें, कोई नहीं किया अभी तक कंपैरिजन, मैंने कोई वीडियो नहीं देखी AMU और जामिया की कंपैरिजन करते हुए। तो AMU में क्या अच्छी बात है, जामिया में अच्छी बात क्या है और किस University को हम प्रीफर करें, तो मैं आपको सब चीज़ मतलब कुछ मेन मेन चीज़ें आपको आपका जो है इन दोनों को कंपेयर करने वाला हूँ, ठीक है। तो आपका डिपेंड करेगा आप किस परसेप्शन पे एडमिशन लेते हैं, किस University को ज़्यादा प्रेफरेंस देंगे, किसे चूज़ करना चाहेंगे, वो आप पे डिपेंड करेगा। तो मैं सब चीज़ें बताऊंगा आपको, अच्छी अच्छी बातें बताऊंगा जो ज़रूरी होती हैं, जो एक University चूज़ करने के लिए ज़रूरी होती हैं, वो मैं बातें बताऊँगा आपको। तो अब ये डिपेंड आप पे करेगा कि आप कौन सी बात को ज़्यादा प्रेफर करते हैं, ठीक है। अलग अलग सब दोनों के फ़ायदे हैं, क्योंकि जो बच्चा AMU में अप्लाई करता है वो जामिया में भी करता है, मतलब जामिया AMU में दोनों में करता ही है बच्चा अप्लाई, तो दोनों का एक ही इंटरेस्ट रहता है। एक बच्चा मतलब मोस्टली मैंने देखा है, मोस्टली क्या आपने भी देखा होगा, AMU जामिया के कॉमन बच्चे फॉर्म भरते हैं, बहुत ज़्यादा कॉमन होते हैं। तो सबसे बड़ी बात है दोनों यूनिवर्सिटीज़ में है मुस्लिम से पॉपुलेशन जो जाती है वो ज़्यादा जाती है, मुस्लिम ज़्यादा अप्लाई करते हैं, क्योंकि ये एक तरह से मुस्लिम यूनिवर्सिटीज़ मानी जाती है, ठीक है। तो मानी जाती है क्या बच्चों, एक ये भी परसेप्शन बना रखा है, बोलते हैं कि हिंदू बच्चे पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते हैं, तो इसलिए ये भी बच्चे पूछते हैं। तो ऐसा नहीं है कि मुस्लिम मुस्लिम होते हैं, हिंदू भी होते हैं। तो अगर हिंदू स्टूडेंट देख रहे हैं वीडियो या और क्रिश्चियन वगैरह जो भी है, नॉन मुस्लिम्स देख रहे हैं, तो ये मत सोचिए आपको एडमिशन नहीं मिलेगा, आपको भी एडमिशन मिलेगा और बराबर मिलेगा। थोड़ा बस मुस्लिम्स का थोड़ा रिजर्वेशन रहता है, इसलिए आपका मुस्लिम ज़्यादा प्रेफर करते हैं और AMU जामिया को। अब सबसे बड़ी बात है जो मेन चीज़ आती है, एक तो सबसे आती है एक्सपोजर की बात आती है दोनों AMU और जामिया की। AMU में एक्सपोजर जो है वो आपका थोड़ा कम है कंपैरिजन टू जामिया, ठीक है। AMU में आपको एक्सपोजर कम क्यों मिलता है, क्योंकि AMU इतनी अलीगढ़ इतना डेवलप नहीं सिटी है, और जो दिल्ली है आप जानते हैं कैपिटल सिटी ऑफ इंडिया है, बाकी इसलिए आपको वहाँ पे और चीज़ें सीखने को मिलती है। तो जामिया में एक्सपोजर ज़्यादा रहता है, और जो इंग्लिश भी देखें जामिया वगैरह, जामिया के स्टूडेंट्स की अच्छी रहती है, लेकिन इस और AMU के स्टूडेंट्स की थोड़ी इंग्लिश भी वीक रहती है, मतलब इंग्लिश ज़्यादा वहाँ पे यूज़ नहीं की जाती, हिंदी में ही बात करते हैं, उर्दू यूज़ करते हैं, तो इसलिए वहाँ पे इंग्लिश भी थोड़ी वीक देखी गई है बच्चों की, ठीक है। अब दूसरी बात आती है जो टीचिंग की। टीचिंग में भी देखें तो टीचिंग आपका AMU वाले भी, ऐसे मैं बुरा किसी को नहीं कहूँगा, मैं किसी को डिफेम नहीं कर रहा हूँ, बस मैं आपको ग्राउंड लेवल की बात बता रहा हूँ, सच्चाई जो है। मैं आपको कोई साइट से देखकर या किसी नेट से देखकर कोई बातें नहीं बता रहा हूँ, मैं आंखों के सामने की जो बातें हैं, मैं दोनों यूनिवर्सिटीज़ में रह के देखा है तो वो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, मतलब सच बातें हैं ये, आपको कहीं से जानने को नहीं मिलेंगी ये अगर AMU या जामिया का कोई स्टूडेंट नहीं आपके कॉन्टैक्ट में हो, ठीक है। तो अब दूसरी बात आती है जो पढ़ाई की, टीचिंग की, तो जामिया के स्टूडेंट थोड़ा टीचर्स हैं जो जामिया के, वो थोड़ा बेहतर पढ़ाते हैं AMU के कंपैरिजन। कोई ऐसा नहीं है कि AMU वाले बिल्कुल ही पढ़ा, बेकार पढ़ाते हैं, तो मैं कंपैरिजन कर रहा हूँ। बाकी जामिया अगर आपको टीचिंग अच्छी चाहिए तो जामिया में जा सकते हैं। अब एक अलीगढ़ में क्या अच्छा है, अलीगढ़ में ऐसा नहीं है अलीगढ़ में अब बेकार ही है। सबसे बड़ी बात अलीगढ़ में कैंपस है, एक कैंपस लाइफ है। जामिया में अगर आप जाएंगे कैंपस है लेकिन वो थोड़ा डिवाइडेड है, हॉस्टल्स नहीं है, तो इसलिए AMU में एक आपको कैंपस लाइफ मिलती है, बहुत सीखने को मिलती है। सभी स्टूडेंट कांटेक्ट में रहते हैं, कनेक्ट रहते हैं, एक दूसरे को जानते हैं, हेल्पफुल हैं बहुत ज़्यादा। अगर आप देखें AMU में ज़्यादा हेल्पफुल लोग हैं और आपका हेल्पफुल हैं, आपको फ़ायदे मिलेंगे, सीनियर ज़्यादा केयर करते हैं, आपको कांटेक्ट में रखते हैं, आपको बेनिफिट्स अगर और इज़्ज़त करते हैं वहाँ पे, मतलब छोटा बड़े की इज़्ज़त करता है और जो सीनियर्स हैं वो जूनियर्स का आपका ख्याल रखते हैं। इसके बाद जो आती है हॉस्टल का सबसे बड़ी ज़रूरी होता है, क्योंकि अलीगढ़ के लोकल या दिल्ली के लोकल इतने नहीं आते जितने बाहर के लोग आते हैं, बाहर के स्टूडेंट्स आते हैं। तो आपके दिल्ली में है जो जामिया में, वो हॉस्टल्स बहुत कम है, वहाँ पर हॉस्टल फैसिलिटी बहुत कम है, मतलब बहुत कम ही ना के बराबर ही मिलता है वहाँ पर। तो अगर गरीब बच्चे हैं, मतलब फाइनेंशियल अगर आप वीक हैं तो इसमें कोई बुराई नहीं है, ये नेचुरल है, तो ऐसी बात नहीं है, ठीक है। और अगर फाइनेंशियल वीक भी नहीं है, सभी बच्चे प्रेफर करते हैं हमें हॉस्टल मिले। हॉस्टल की एक अलग लाइफ होती है, सीखने को मिलता है, एक फैसिलिटीज़ मिलती हैं, सेफ्टी मिलती है। हॉस्टल बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। तो जामिया में हॉस्टल बस ये समझ लीजिए मुश्किल ही मिलता है, जो दूर के हैं उन्हें मिलता है, वो भी थोड़ा आपका सोर्स वगैरह लगाने से इसलिए कम रहता है। बाकी आपका जो AMU में है हॉस्टल से आपका हॉस्टल मिल जाते हैं, बहुत इजीली मिल जाते हैं, एक साल के अंदर भी मिल जाते हैं। और आपके जो AMU में है हॉस्टल मिल गए, हॉस्टल में बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती है, हॉस्टल में फैसिलिटीज़ मिलती है, खाने को मिलता है। और जामिया में हॉस्टल नहीं मिलेगा तो आपको वहाँ पे हॉस्टल नहीं मिलेगा, खाने के लिए भी नहीं मिलेगा, ठीक है। अब ये चीज़ हो गई हॉस्टल वाली। और वहाँ पे जो कैंपस का भी मैंने बता दिया है। और एनआरआई है वहाँ पे, जो AMU में वहाँ पे एनआरआई फैसिलिटीज़ हैं, कल्चर है, और एनआरआई वहाँ पे जामिया में थोड़ा कम है, इसलिए। अब आती है बात जो है आपकी फैसिलिटीज़ की। फैसिलिटीज़ देखिए, अगर हम देखें दोनों सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं तो फैसिलिटीज़ ऑलमोस्ट सेम है, हॉस्टल की बता दी है मैंने। और जो गेम्स वगैरह की होती है फैसिलिटीज़, कल्चरल प्रोग्राम्स होते हैं वो होते रहते हैं, दोनों यूनिवर्सिटीज़ में बराबर होते हैं। बाकी अब एक रैंकिंग की बात आती है। रैंकिंग में अगर हम देखिए डिपार्टमेंट वाइज, तो डिपार्टमेंट वाइज जो रैंकिंग रहती है AMU के डिपार्टमेंट से हमेशा टॉप पे रहते हैं, मतलब इंडिया के टॉप में, जैसे मैथमेटिक्स।
मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट है वहाँ के, और भी डिपार्टमेंट्स हैं आपके, बीटेक वगैरह भी अच्छा है, लेकिन जामिया में बीटेक वगैरह जेईई से होता है। तो डिपेंड करता है लैब्स वगैरह जो फैसिलिटीज़ है वो भी अलीगढ़ में अच्छी हैं। जामिया में आपका जो डिपार्टमेंट्स की रैंकिंग इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं रहती, मतलब डिपार्टमेंट वाइज नहीं रहते। अब आपकी जो जामिया की ओवरऑल रैंकिंग है यूनिवर्सिटी की वो टॉप पे रहती है मोस्टली ज़्यादातर, लेकिन अलीगढ़ की भी टॉप में ही रहती है। कभी जामिया ऊपर हो जाता है, कभी AMU ऊपर, AMU ऊपर हो जाता है, तो वो हर साल डिपेंड करता है। ऐसा नहीं है कि एक ही यूनिवर्सिटी ऊपर रहती है, बस पिछले साल जामिया फर्स्ट पे आ गई थी। तो अलग अलग जो सर्वेज होते हैं, अलग अलग एजेंसीज करती हैं, ऑर्गेनाइजेशन करते हैं, उनकी अलग अलग रैंकिंग होती है, ठीक है। अब रैंकिंग की भी मैंने बता दी है। अब इस जॉब का आता है, जॉब पूछते हैं बच्चे। देखिए जॉब तो मैं हमेशा एक ही बात बोलता हूँ, जॉब तो बच्चे पे डिपेंड करता है। यूनिवर्सिटी प्रोवाइड करती हैं, ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट सेंटर होते हैं, टीपीओ होते हैं यूनिवर्सिटी के, तो उसके थ्रू जॉब्स मिलती हैं। लेकिन आपका ऐसा रहता है कुछ बच्चों को ही मिलती है, टॉप स्टूडेंट्स को, या फिर इतनी खास नहीं मिलती। लेकिन बच्चों को अगर अगर ज़्यादा ही अच्छी जॉब चाहिए होती है, खुद से करना पड़ता है। अगर फ़ॉरेन वगैरह जाना है तो वो भी खुद से करना पड़ता है, यूनिवर्सिटी की तरफ से वो सब प्रोवाइड नहीं होती। तो जॉब तो आप पे डिपेंड करती है। ये मत सोचिए कि जॉब अगर AMU में चले गए, जामिया में चले गए, हंड्रेड परसेंट मिलेगी, ऐसा कुछ नहीं है। तो किसी भी यूनिवर्सिटी में चले जाइए, वो आप पे डिपेंड करेगी आपने क्या सीखा, कैसे आप जो इंटरव्यू में प्रेजेंट कर रहे हैं। और आपका इसके बाद जो करियर के सीखने का एक ये भी होता है कि पढ़ाई के साथ साथ और भी चीज़ें सीखने के लिए होती हैं, ठीक है। आपका अलीगढ़ में आपका सीखने के लिए मिलेगा। देखिए वहाँ का ट्रेडिशन बहुत फेमस है, ट्रेडिशन के लिए जाना जाता है, तहज़ीब के लिए जाना जाता है अलीगढ़ कि वहाँ की तहज़ीब है और इज़्ज़त करते हैं लोग, तरीका जीने का तरीका सलीका आ जाता है वहाँ पर। तो वहाँ पे वो चीज़ सीखेंगे आप, बिल्कुल सीखेंगे, क्योंकि वहाँ पे मॉडर्नाइजेशन से ज़्यादा ट्रेडिशन को ज़्यादा तवज्जो दिया जाता है, तो ज़्यादा फोकस किया जाता है वहाँ पर ट्रेडिशन पे। तो वहाँ पे ये चीज़ सीख लेते हैं। जो पेरेंट्स पेरेंट्स तो यही चाहते हैं हमारा बच्चा मॉडर्न नहीं तो हमारे तरीके से चले, सही से रहे, तो पेरेंट्स के लिए तो इसीलिए AMU ज़्यादा प्रेफर करते हैं। बाकी जामिया में है थोड़ा मॉडर्न है तो इसलिए दिल्ली में है तो मॉडर्न है जामिया, तो ये फ़र्क आ जाता है। और भी बहुत सारे फ़र्क है छोटे छोटे, लेकिन मेन चीज़ें जो थी आपको जाननी चाहिए थी, इन चीज़ों पे ही आप डिसाइड करेंगे मोस्टली। जितना मैं जानता हूँ स्टूडेंट्स इन्हीं चीज़ों को देखते हैं, और हॉस्टल वगैरह ये सब, वहाँ की हॉस्टल लाइफ और आपका जो कैंपस लाइफ और क्लासेस कैसी हैं। अगर इंफ्रा इंफ्रास्ट्रक्चर देखें, इंफ्रास्ट्रक्चर में देखें अलीगढ़ का अगर देखें पुराने ज़माने के टाइम का है, लेकिन वो एक खूबसूरती है, आपकी नेचुरल ब्यूटी टाइप है और वहाँ पे बहुत ज़्यादा नेचुरल ब्यूटी है, बहुत पेड़ पौधे हैं, ग्राउंड्स बहुत ज़्यादा हैं। अगर एक बिल्डिंग बनी है, अच्छा पार्क्स वगैरह हैं चारों तरफ उसके, तो इस तरह से बनाए हैं। जामिया में थोड़ा कैंपस थोड़ा छोटा है तो बिल्डिंग से थोड़ी और मतलब नई है, नई बिल्डिंग्स हैं। अगर आप देखें वहाँ पर वो नई के हिसाब से है और जामिया वो AMU हो गया वो पुराने के हिसाब से, वो बहुत खूबसूरत है। अगर खूबसूरती में देखें तो AMU ही ज़्यादा अच्छा आएगा। और आपका जो फ़ीस आती है, फ़ीस के बारे में मैंने बताया कि बच्चे मतलब गरीब घर से आते हैं तो फ़ीस दोनों की लगभग सेम है, लेकिन जामिया की AMU से ज़्यादा आती है। जामिया की AMU से ज़्यादा है क्योंकि जामिया में अगर दस हज़ार फ़ीस है किसी कोर्स की, वो बिना हॉस्टल के, और AMU में वही दस हज़ार आपके हॉस्टल इंक्लूड करके हैं फ़ीस की। तो एक साल की होती है इतनी, लगभग दस हज़ार ही नहीं होती, मोस्टली अप्रोक्स दस हज़ार के आसपास ही होती है हर कोर्स की, दस पंद्रह हज़ार में तो इतनी है। लेकिन ए जामिया में ज़्यादातर सेल्फ फाइनेंस हैं, जो कोर्सेज़ हैं बहुत सारे सेल्फ फाइनेंस हैं आपके, बहुत सारे हैं। अब नाम क्या बताऊँ, अलग अलग बिट उसका बी एल एल बी भी है, बिलीव है, और भी हैं बहुत कोर्सेज़, बी एच एम है। तो इनकी फ़ीस बहुत ज़्यादा होती है, तीस हज़ार, चालीस हज़ार, साठ हज़ार भी होती है। बाकी AMU में सेल्फ फाइनेंस नहीं है, आपके रेगुलर कोर्सेज़ हैं मोस्टली। आपका बी ई हो गया, वो इवनिंग कोर्स है, वो सेल्फ फाइनेंस नहीं है। बाकी इलेवंथ का सेल्फ फाइनेंस है, उसमें भी बीस हज़ार फ़ीस है, बीस हज़ार के अराउंड ये। तो AMU में फ़ीस कम है अगर जामिया से कम है। मतलब अगर आपको फ़ीस के हिसाब से, अपना घर के हिसाब से, घर में आपका जो कंडीशन है वो सही नहीं है, तो आप AMU प्रेफर कर सकते हैं। बुरी कोई University नहीं है, दोनों अच्छी University हैं। मेन बात है आपको एंट्रेंस क्लियर करना, तो आप अपना मेन गोल बनाइए। सिलेबस वगैरह सिमिलर ही रहता है, मतलब थोड़ा बहुत फ़र्क रहता है लेकिन सिमिलर रहता है। तो मैं ये कहूँगा आप अपना गोल बनाइए, अचीव कीजिए, एडमिशन लेना मेन अपना फोकस रखिए, आप अपनी मेहनत पूरी कीजिए। और गाइड करने के लिए मैं हूँ, इस चैनल पे सभी गाइडेंस मिलता रहता है, सब चीज़ मैं बताता हूँ दोनों University के बारे में, वैसे भी ग्राउंड लेवल की बताता हूँ और आपको एक्सपीरियंस बेस बताता हूँ, कोई आपकी नेट से सर्च करके चीज़ें नहीं बताता। बच्चे कहते हैं गूगल पे ये आप ये बता रहे हैं, तो मैं एक्सपीरियंस के साथ बता रहा हूँ, गूगल आपका डेटा कलेक्ट करके ऐसे ही बता रहा है, तो ठीक है। तो इसलिए मैं आपको गाइड करता रहता हूँ, अपडेट्स देता रहता हूँ यूनिवर्सिटीज़ के, इसलिए सब्सक्राइब करना ज़रूरी है आपके फ़ायदे के लिए। आप बहुत कुछ सीखने को मिलेगा अगर आपको बिल्कुल भी थोड़ा कनेक्टिविटी है इन यूनिवर्सिटीज़ से, एल्यूमनाई हैं, स्टूडेंट्स हैं, पेरेंट्स हैं, या ऐसे भी हैं आपको अच्छी लगती है University, तो आपको ये चैनल काम आने वाला है। सब्सक्राइब करके रख लीजिए और वीडियोस देखते रहिए आपके अच्छे के लिए। वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बहुत मेहनत लगती है वीडियो में, और आपके फ़ायदे के लिए, आपके लिए है तो आपका लाइक तो बनता है वीडियो देखने के लिए। Thank you.